अस्सलाम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ और काफ़ी डीमोटिवेट थी। ज़िंदगी में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं जिससे इंसान जो है ना बिल्कुल थक हार जाता है, अल्लाह के सिवा उसको कुछ नज़र नहीं आता। मेरी भी कुछ ऐसी तबीयत थी, बस कुछ ऐसे असरात हैं जिनका इलाज इंसान खुद ही कर सकता है। तो तबीयत सुबह के टाइम ही ख़राब हो गई थी, सोई हुई थी तो बस प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई और फिर जो है ना बहुत ज़्यादा कंधे हैवी हो गए थे। उसके लिए फिर मैं उठी हूँ और अपना इलाज खुद ही स्टार्ट कर दिया। सात बेरी के पत्ते लिए हैं, उसके साथ गुस्ल किया, फिर ख़ुद को धकेल के जो है ना जो नमाज़ तक पहुँची हूँ। ये थर्सडे वाला दिन था, बहुत ही ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, इतनी ज़्यादा ना कि नमाज़ की तरफ तो जाने नहीं था हो रहा। और मैंने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर किया था कि ये प्रॉब्लम्स क्यों होती हैं और कैसे होती हैं, उनके इनको कैसे मैनेज करती हूँ। बस ये जो है ना मैं तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आज़माइश ही समझूँगी। अल्लाह ताला मुझे इस पर पूरा उतरने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और दिन जो है ना बहुत ही अजीब सा गुज़र रहा था, हर चीज़ बिखरी हुई थी, सब कुछ घर बिखरा हुआ था, कुछ समझ नहीं था आ रहा। फिर उठी हूँ, मैंने कहा चलो स्टार्ट करते हैं थोड़ा थोड़ा। मेडिसिन ले ली मैंने, पेन किलर ले ली जिससे मेरे कंधे थोड़े से हल्के हो जाएं और साथ ही मेरी आंखों से इतना पानी स्टार्ट हो जाता है ना, तेज़ पानी फिर शुरू हो गया था आंखों से, जिसका इलाज जो बस वुज़ू है और कुरान पाक की तिलावत है, कुरान देखें और शिफा पाएँ। उसके अलावा कोई इलाज नहीं। और यकीन करें इंसान अपना इलाज खुद ही कर सकता है। कितने लोग ऐसे होंगे जो ऐसे असरात में मुब्तला होंगे, मेरे व्लॉग भी देख रहे होंगे, तो उनको मैं बस यही कहूँगी कि ख़ुद को धकेलें, झिझोड़ें, उठें। ये तकलीफ़ें लगी रहती हैं, बस अल्लाह ताला के सिवा इसका इसका इलाज कहीं पे भी नहीं है, जहाँ मर्ज़ी आप घूम लें। तो बस यहाँ पे बेड शीट्स जो है ना कल मैंने परसों मशीन लगाई हुई थी तो ये ऐसे ही पड़ी हुई थी। तो थर्सडे वाला दिन था शाम का, तो अम्मी हांडी बना रही थी क्योंकि मेरे में इतनी हिम्मत नहीं थी, तो उनको सारी चीज़ें काट के दे दी थी, तो वो हांडी बना रही थी और मैं सारी बेड शीट्स जो है ना ये एक लिविंग रूम की है, एक मेरे रूम की, एक जो है ना अब्बू के रूम की, तो इस तरह से मैं इनको रख देती हूँ। फिर मुझे हर चीज़ जो है ना मिल जाती था।
तो कल फ्राइडे।
बारह RabiUlAwal का दिन था, बच्चों को तो स्कूल से छुट्टी थी, पर मैंने उनके कपड़े जो है ना प्रेस करके रख दिए क्योंकि छुट्टी वाले दिन कहीं ना कहीं उनका प्रोग्राम बना रहता है। और हस्बैंड के भी कपड़े थे तो साथ ही मैं जो है ना इनको इस्त्री करके रख दूँगी। फिर बंदा इज़ी रहता है ना, जहाँ मर्ज़ी जाएँ, बाकी काम फिनिश हुए हो ना तो आप आराम सुकून से वापस भी आ सकते हैं और जा भी सकते हैं। नेक्स्ट डे था फ्राइडे का।
तो तकरीबन तकरीबन मुझे अढ़ाई बज गए थे नमाज़ की तरफ़ जाने के लिए। बहुत मुश्किल से जो है वज़ू करके जो नमाज़ पे आई और फिर मैंने कहा थोड़ी देर बाहर जाऊँ, थोड़ा सा अल्लाह ताला से दुआ करूँ, थोड़ी सी तो ठीक हो जाऊँ। ये मेरे कंधों से जो बोझ है ना वो हल्का हो जाए ताकि मैं जो है ना घर के काम और सारी अपनी जो एक्टिविटीज़ रेगुलर मैं करती हूँ वो कर सकूँ। तो काफ़ी सुकून मिला गार्डन में आके, मज़े का मौसम था इतना। अच्छा जी, सुकून मिल गया और दिमाग भी जो है ना बिल्कुल फ़्रेश हो गया था ये सारा मौसम देख के। और हमारे घर में जो लेमन थे वो माशाल्लाह से पकने लगे हैं। अब हम जो है ना घर के लेमन्स यूज़ करेंगे और बहुत ही जूसी थे, मैंने इनको काट के चेक भी किया था। तो माशाल्लाह से 12 RabiUlAwal का दिन था और सुबह फजर का टाइम भी इतना खूबसूरत था ना। तो फिर मेरे दिमाग में आया कि मैं एक दफ़ा कलौंजी की धुनी दूँ घर पे और अपने आप को भी क्या पता इससे थोड़ा फ़र्क पड़े। तो यकीन करें कि जैसे ही मैंने धुनी दी, साथ ही सूरह बकरा की तिलावत लगा दी, साथ ही मेरी बॉडी जो है ना हल्का फ़ील करने लगी और जैसे कंधे हल्के हो गए, बुखार उतरने लगा, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह से दोबारा से अपनी पोजीशन पे आई और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। और बस ये चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं, ज़िंदगी में लगी रहती हैं ये वाली चीज़ें, इनको इग्नोर करें और जीते जाएं अपनी ज़िंदगी जैसे अल्लाह ताला ने लिखी हुई है। अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर कोई आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। जब तक अल्लाह ताला का हुक्म है आप जिएंगे, कामयाब होंगे, हंसेंगे, खेलेंगे। लोगों पे हो ना तो वो आपको हंसने भी ना दें, आपके पास एक गुज़र के बोले ना कि हम आपसे बेहतर हैं, आप कौन हैं। तो ये बस अल्लाह ताला के काम है, अल्लाह ताला बेहतर करें जैसे अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है। और इस तरह के काम अगर हम रेगुलर भी कर लेना बग़ैर किसी हासिदीन की नज़र से या जादुई असरात के बग़ैर भी अगर हफ़्ते में एक दफ़ा हम ये वाला काम कर दें या रेगुलर अपनी रूटीन बना लेना तो इंशाअल्लाह हमारे हमारा घर जो है ना एक बाबरकत पाक साफ़ कर रहेगा। उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैंने मगरिब की नमाज़ पढ़ी और मेरे हस्बैंड कह रहे थे ना कि तुम काफ़ी डिस्टर्ब लग रही हो, चलो बाहर चलते हैं, साथ बच्चों को भी लेके जाते हैं और साथ लाइट्स देख आते हैं। तो मैंने कहा मैं kitchen साफ़ कर लूँ फिर चलते हैं। तो ज़ाहिर आपके पास सपोर्टिव पार्टनर हो ना तो आप हर चीज़ जो है ना आपके लिए ईज़ी हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे पास भी हैं मेरे हस्बैंड जो बहुत केयरिंग है माशाल्लाह से, बहुत हेल्प करते हैं इन चीज़ों में जब मैं डीमोटिवेट हो जाऊँ या इस तरह की किसी बीमारी में मुब्तला हो जाऊँ ना, उनकी हेल्प से काफ़ी बेटर फील करती हूँ। और सबसे ज़रूरी जो है ना अल्लाह ताला, अल्लाह ताला की मदद से जो है ना मैं अपने आप को ठीक करती हूँ। अगर वो मेरी मदद ना करें तो मैं एक बीमार लाश की तरह पड़ी हुई हूँ। बस अल्लाह ताला मुझे अगर मुश्किल में डालते हैं ना तो वो निकालते भी वही हैं और बड़े खूबसूरत तरीके से निकालते हैं कि जब हम ठीक हो जाते हैं ना तो हमें पता भी नहीं चलता कि अच्छा हम इतनी बड़ी मुसीबत से निकल के यहाँ तक आए हैं। बस ये अल्लाह ताला के काम है और अल्हम्दुलिल्लाह जितना अल्लाह ताला हमें मुश्किलों में डालते हैं ना उतना हम अल्लाह ताला के करीब होते जाते हैं। बच्चे इतने एक्साइटेड थे, हम लाइट्स देखने जा रहे थे। वैसे लाइट्स का क्या कहूँ, सबके अपने अपने शौक़ होते हैं, तो एक शौक़ से सब ने सजा लिया है कि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, तो एक शौक़ से सजाया हुआ है उन्होंने शहर और बहुत खूबसूरत लग रहा था। इसमें कोई हर्ज नहीं है वैसे अगर देखा जाए तो, पर मैंने टिकटॉक पे ऐसी ऐसी क्लिप्स देखी हैं ना मिलाद के नाम पे कि मुझे, मैं रोई हूँ एक किस्म की, आंसू निकल आए आँखों से कि मिलाद के नाम पे क्या हो रहा है। पर ये अगर खूबसूरती है शहर की माशाल्लाह से एक दिन के लिए होती है तो ये तो बहुत खूबसूरत लग रहा था। और हमने भी ये नहीं कि हम जा रहे थे हमने देखा और इसलिए खूबसूरत हम कह मैं कह रही हूँ उसको, वैसे भी कि एक दिन है स्पेशल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने पे जो है ना एक स्पेशल दिन रखा गया है। वैसे तो उनकी अतात तो ज़िंदगी के साथ साथ है ना। अल्लाह ताला हम सबको उनकी अतात करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और शहर अच्छा लग रहा था, हम भी आ गए थे देखने के लिए माशाल्लाह से, बच्चे भी खुश हो गए थे और बच्चों के लिए होता है सब कुछ। पहले हम मीरपुर जाने लगे थे ना, मीरपुर फिर यहाँ से काफ़ी दूर पड़ जाता, chakswari थोड़ा सा करीब है तो हम chakswari साइड आ गए थे। और यहाँ पे एक गली थी जिसको बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था। और फिर भूख लग रही थी बच्चों को, हस्बैंड ने यहाँ पे बर्गर्स का ऑर्डर दे दिया था, वो भी खाए थे सबने। ये वो गली है माशाल्लाह से जिसको बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था। तो बस आगे यही सजावट है और यही था मेरा व्लॉग। और बस आप लोगों के साथ एक खूबसूरत सी बात मैंने शेयर की है। जो लोग भी परेशान हैं, जो लोग भी इस चीज़ से परेशान हैं कि किसी नज़र से परेशान हैं, किसी हसद के हसद की वजह से परेशान हैं, तो मैं उन सब से यही कहूँगी कि बाहर जाना छोड़ दें। बाहर जाना ऐसे कि किसी पीर आमिल के पास जाना छोड़ दें, ख़ुद उठें, अपने घर वालों से बोलें कि आपको थोड़ा सा सपोर्ट करें, आपको वज़ू करवाएं, आपको जानमाज़ तक एक दफ़ा वो लेकर आ जाए ना। जैसे माँ बच्चे को चलाती है तो वो जब चलना शुरू कर देता है तो माँ उसको छोड़ देती है, वही हिसाब होता है ये जो नज़र बद के और हसद हसदीन के नज़र के जो शिकार होते हैं ना घर में, अगर उनको सपोर्टिव फैमिली मिल जाती है ना तो वो सपोर्टिव फैमिली एक माँ के बराबर होती है जो आपको नमाज़ तक ले आती है और बस छोड़ देती है। जब आप इस तरह के पेशेंट्स को नमाज़ तक ले आए ना तो वो फिर अल्लाह और उनका मामला हो जाता है और अल्लाह ताला बड़े रहीम है। इन लोगों पे हो ना तो ये आपका जीना हराम कर दें, पर अल्लाह ताला इतने करीम है ना कि वो आपको आपकी तक हिम्मत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देते। अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने तो अपनी छोटी सी ज़िंदगी में यही सीखा है, अभी इतनी एज भी नहीं हुई और बहुत कुछ सीख गई हूँ माशाल्लाह से। और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी जल्दी अगर मैंने सीख लिया ना तो इसका भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ। तकरीबन पाँच से छः साल से देखे जा रही हूँ कि इस प्रॉब्लम में हूँ मैं, पर सीखती जा रही हूँ, सीखती जा रही हूँ, एक स्ट्रॉन्ग बन रही हूँ। और इस चीज़ पे सब्र कर लिया करें कि लोग आपकी दुनिया ख़राब करके ना अपनी आखिरत ख़राब कर देते हैं। तो सब्र कर लिया करें, क्या होता है इन चीज़ों से। अल्हम्दुलिल्लाह से इतना खूबसूरत जगह हम घूम रहे थे, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। आगे पता नहीं नात लगाऊँ जो हमने प्ले की हुई थी गाड़ी में, तो उसकी कॉपीराइट इशू ना ही आए, इसलिए मैं बोल रही हूँ, साथ आपके बातें कर रही हूँ। तो अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। और माशाल्लाह से आप लोग के इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं ना, मैं सबको <laughs> दिखा रही भी होती हूँ, देखो मुझे इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं, मेरी एक फ़ैमिली बन गई है, एक बॉन्डिंग जो जुड़ जाती है ना वो जुड़ गई है सबके साथ माशाल्लाह से। मेरा भी दिल नहीं करता कि मैं किसी दिन स्किप करूँ वीडियो अपलोड करना। और ये भी होता है ना कि अच्छी सी अच्छी व्लॉग्स बनाऊँ, ये नहीं कि बस कैमरा घुमा के बस अपलोड कर दिया। ऐसा करने पहले करती थी, अब जो है ना काफ़ी बेहतरी लाई हूँ मैं अपने व्लॉग्स में, एंगल्स देखती हूँ, हर चीज़ देखती हूँ ताकि मैं आप लोगों के साथ एक अच्छी बात शेयर करूँ। और कोशिश करती हूँ मेरे व्लॉग में एक बात ऐसी हो जिसको आप सीखें और आपके कमेंट्स ऐसे हों कि जिससे मैं सीखूँ। जैसे आप मुझे कोई मशवरा दे दें या कोई ऐसी चीज़ देखें कि फिर मुझे भी बताएं। ज़ाहिर है हर इंसान की अपनी सोच होती है, हर इंसान अपनी सोच से सोचता है। तो कमेंट्स में लाज़मी बताया करें कि आपको मेरे व्लॉग्स कैसे अच्छे कैसे लगते हैं। कुछ आ, मेरे जो कमेंट्स में आते हैं ना वो तो रेगुलर हो गए हैं, वो तो एक किस्म के मुझे उनके कमेंट्स की आदत हो गई है। और अल्हम्दुलिल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सोचा भी नहीं था कि इतना प्यार मिलेगा मुझे यहाँ यूट्यूब पे आके। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और दुआओं में स्पेशली स्पेशली दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला बस मुझे जो है ना हिम्मत दे और मेरे साथ साथ अल्लाह ताला सबको हदायत दें। यही था व्लॉग, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।